नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaryaa News और मैं हूँ आपके साथ पवन पांडे। स्वागत है आपका अपना उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश के इस खास बुलेटिन की बड़ी खबर के साथ शुरुआत करते हैं। 700 करोड़ रुपए की लागत से 33 महीने में तैयार हुए श्री काशी विश्वनाथ धाम का लोकार्पण रेवती नक्षत्र में हुआ है। तो इसके साथ ही अब ये आम लोगों के लिए भी खोल दिया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि मेरे लिए जनता ही भगवान है और आज मैं अपने भगवान यानी कि जनता से तीन संकल्प माँगता हूँ। पहला संकल्प उन्होंने मांगा स्वच्छता, दूसरा सृजन और तीसरा आत्मनिर्भर भारत के लिए निरंतर प्रयास। तो प्रधानमंत्री मोदी ने इस मौके पर कहा कि आज का भारत केवल मंदिर निर्माण ही नहीं बल्कि मेडिकल कॉलेज भी बना रहा है। समुद्र में ऑप्टिकल फाइबर बिछाई जा रही है, हाईवे बन रहा है और विकास के नए अध्याय लिख रहा है। तो नए भारत में विरासत और विश्वास है। पीएम मोदी ने कहा कि कुछ लोग ऐसे भी हैं जो बनारस के लोगों पर शक करते थे, कहते थे कि ये कैसे होगा, वो कैसे होगा। बनारस पर आरोप लगाए जा रहे थे, लेकिन उनको पता नहीं था कि काशी तो अविनाशी है, काशी में तो एक ही सरकार है, वो सरकार है बाबा की। तो पीएम ने कहा कि काशी में महादेव की इच्छा के बिना कुछ भी नहीं होता, ये जो कुछ भी हुआ है वो सब बाबा की दया है। बाबा की इच्छा के बिना पत्ता भी नहीं हिलता और बाबा के साथ अगर किसी और का योगदान है तो वो है काशी के वासियों का। काशी वासियों में भगवान बसते हैं। इदम शिवाय इदम नमः, ये श्लोक पढ़ के उन्होंने अपने वक्तव्य को पूरा किया। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव 2022 के लिए कांग्रेस की तैयारियाँ अब जोरों पर हैं। उत्तर प्रदेश की प्रभारी और राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने मध्य प्रदेश से विधायक और दिग्गज नेताओं की मांग की है। प्रदेश कांग्रेस कमेटी से विधायकों और उन वरिष्ठ नेताओं के नाम मांगे गए हैं जिन्हें यूपी चुनाव कार्यों में लगाया जा सकता है। पड़ोसी क्षेत्र ग्वालियर, चंबल और विंध्य बुंदेलखंड से अधिक संख्या में कार्यकर्ताओं को भेजने की तैयारी है और इसमें मौजूदा और पूर्व विधायक भी शामिल हैं। उत्तर प्रदेश के करीब 50 विधानसभा क्षेत्र ऐसे हैं जो मध्य प्रदेश की सीमा के करीब हैं। दोनों राज्यों के लोगों का यहाँ पारिवारिक रिश्ता है। पिछले विधानसभा चुनाव में भी मध्य प्रदेश से कांग्रेस और बीजेपी के नेता उत्तर प्रदेश में सक्रिय थे। इनमें कांग्रेस से पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह, अरुण अरुण यादव, ज्योतिरादित्य सिंधिया, बीजेपी से डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ऐसे दिग्गज नेता उत्तर प्रदेश भेजे गए थे। इस बार कांग्रेस ने उत्तर प्रदेश में मध्य प्रदेश के पूर्व विधायक सत्यनारायण पटेल को राष्ट्रीय सचिव बनाकर भेजा है। ऐसे में मध्य प्रदेश की भूमिका उत्तर प्रदेश में वैसे भी बढ़ गई है। अब प्रदेश कांग्रेस के उपाध्यक्ष चंद्र प्रभाष शेखर ने बताया है कि केंद्रीय संगठन के निर्देश पर तैयारी की जा रही है। विधायकों और वरिष्ठ नेताओं से चर्चा करके लिस्ट तैयार कर रहे हैं, जिसे जल्द ही केंद्रीय संगठन को भेजा जाएगा। इन नेताओं का उपयोग कहां और कब करना है, ये उत्तर प्रदेश की प्रदेश कांग्रेस कमेटी तय करेगी।
अगली खबर का रुख करते हैं। समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने दावा किया है कि काशी कॉरिडोर की नींव सपा सरकार ने रखी है। उन्होंने यह भी कहा कि जरूरत पड़ी तो दस्तावेज भी देंगे। एक एजेंसी से बातचीत में सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने बीजेपी के कार्यों पर सवाल उठाए। उन्होंने कहा कि बीजेपी जो भी कार्य गिना रही है वो सपा की देन है और इस बीच उन्होंने काशी कॉरिडोर की नींव सपा सरकार में रखे जाने का दावा किया। उनका यह दावा सियासी गलियारे में चर्चा का विषय बना हुआ है। सपा अध्यक्ष ने यह भी कहा कि जरूरत पड़ने पर दस्तावेज उपलब्ध कराने में वो पीछे नहीं रहेंगे, क्योंकि बिना सबूत के कोई बात नहीं करते हैं। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कहा कि प्रदेश की जनता ने बीजेपी को जनादेश देकर विकास की उम्मीद की, लेकिन बीजेपी सरकार ने जाति धर्म देखकर कार्य किया। वो अंग्रेजों की तरह फूट डालो और राज करो का फंडा अपनाती है और यही वजह है कि जनता बीजेपी से पूरी तरह नाराज है और सपा की ओर देख रही है। यादव रविवार को पार्टी कार्यालय में एक समारोह को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि अब पार्टी के साथ तमाम लोग जुड़ गए हैं, ऐसे में कोई भी पार्टी सपा का मुकाबला नहीं कर सकती है। उन्होंने बीजेपी पर तंज कसते हुए कहा कि वे सिर्फ बुलडोजर की बात करते हैं, सपा कार्यालय में जुटी भीड़ देखकर कहीं उनका बुलडोजर इधर ना आ जाए। बीजेपी लोगों को डराकर काम कर रही है। ये बड़े आरोप समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने बीजेपी पर लगाए हैं। अगली खबर का रुख करते हैं। केंद्र सरकार के तीन कृषि कानूनों को वापस लेने के बाद अब किसानों का आंदोलन भी समाप्त हो गया है, लेकिन इसको लेकर राजनीति अभी भी जारी है। बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष और उत्तर प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री मायावती ने रविवार को दो ट्वीट में अपनी सरकार के कार्यकाल को किसानों के लिए सबसे बेहतर बताया। इंटरनेट मीडिया पर बेहद सक्रिय होने के बाद भी मायावती ने कहा है कि उत्तर प्रदेश में बहुजन समाज पार्टी की सरकार में नहीं बल्कि उससे पहले की रही सरकारों के समय से ही यहां काफी चीनी मिलें बंद चल रही थीं। मायावती ने कहा कि बाद में उन्हीं में से कुछ चीनी मिलें हटाई गईं। तो इन सब प्रकरण को लेकर बीएसपी पर जबरदस्ती पूर्व की सरकारों की कमियां थोपना ठीक नहीं है। मायावती ने कहा कि इसके साथ ही हाल ही में अभी हाल ही में बुंदेलखंड में यूरिया की कमी को किसान सड़कों पर उतरे। उन्होंने कहा कि वहां पर जो किसान सड़कों पर उतरे उसे भी दूसरों पर थोपना उचित नहीं है। उत्तर प्रदेश की पूर्व सीएम मायावती ने कहा कि बीएसपी की सरकारों में किसानों का हर मामले में पूरा ध्यान रखा गया था, जिसे किसान भूले नहीं हैं। तो खबर मेरठ से है, जहां सोतीगंज का कबाड़ मार्केट अनिश्चित काल के लिए बंद करने के लिए एसएसपी की ओर से आदेश जारी कर दिए गए हैं। सोतीगंज व्यापार मंडल के पदाधिकारियों को सदर थाने बुलाकर इस बारे में जानकारी दी गई। अगला आदेश आने तक दुकानें बंद रखने के लिए कहा गया है। साथ ही रविवार को व्यवस्था बनाने के लिए भारी फोर्स की तैनाती कर दी गई है। एसएसपी प्रभाकर चौधरी ने सोतीगंज बाजार को बंद कराने का आदेश दिया है और इस आदेश के बाद सोतीगंज व्यापार मंडल के 11 पदाधिकारियों और 20 से 25 व्यापारियों को शनिवार शाम सदर थाने बुलाया गया था। इन लोगों को बताया गया कि सोतीगंज मार्केट की दुकानों को अगले आदेश तक बंद रखें।
साथ ही कहा गया कि पुलिस की ओर से सभी दुकान मालिकों को नोटिस दिया जा रहा है। दुकानों के सामान के संबंध में रिकॉर्ड पुलिस थाने में जमा कराना होगा और इसके बाद अनुमति लेकर ही कोई दुकान खोल सकेगी। चेतावनी दी गई कि यदि दुकानें खोली गईं तो कानूनी कार्रवाई की जाएगी। इसके बाद अफरा तफरी की स्थिति हो गई, हड़कंप मच गया और व्यापारियों ने विरोध दर्ज कराया। इसी के साथ रोजगार का वास्ता भी दिया।
देखिए सर, ऐसा है कि प्रशासन का आदेश है कि आप जो है हमारा सहयोग करें और हम उनका सहयोग करने के लिए तैयार हैं। बस हमारी प्रशासन से यही एक रिक्वेस्ट है कि जो बाजार नए पार्ट्स बेच रहा है उसे खोल दिया जाए। बाकी जो आप कार्रवाई कर रहे हैं हम उसके साथ आपको हर जगह सहयोग करने के लिए तैयार हैं। आपको हमसे जो लिखित में चाहिए हम देने के लिए तैयार हैं। उन्होंने हमसे एफिडेविट मांगा है एसपी साहब ने, एक आप एफिडेविट दे दीजिए कि भाई अपना जीएसटी नंबर दे दीजिए, हम आपको खोलने की परमिशन दे देंगे।
देखिए, मैं आपको बताना चाहूँगा, असल में मीडिया के कुछ सेक्शंस में इस प्रकार की खबर चल रही है जो कि मैं बताऊँ पूरी तरह से मिस इन्फॉर्मेशन या मिस इंटरप्रिटेशन पर बेस्ड है कि पूरे मार्केट को पुलिस ने बंद कराया। मैं आपको स्पष्ट करना चाहूँगा कि ऐसा नहीं, इसकी बैकग्राउंड आप समझ लें, ये बहुत आवश्यक है। आपको मालूम होगा सोतीगंज एक कुख्यात मार्केट है जहाँ पे अवैध वाहन, चोरी के वाहन, उनके, उनका कटान करके बहुत बड़े पैमाने पर उनके स्पेयर पार्ट्स बेचे जाते थे, वाहन बेचे जाते थे और चोरी के नेटवर्क से जुड़े हुए थे। इस पर पुलिस ने जीरो टॉलरेंस की नीति पर शिकंजा कसा है और इसमें तमाम अभियोग पंजीकृत किए गए, जिसकी विवेचना के दौरान ये जानकारी में आया है कि बहुत से जाहिरा तौर पर लीगल दिखने वाले बिजनेसेस, स्पेयर पार्ट्स का बिजनेस करने वाले लोग, लोगों के माध्यम से ये चोरी करने वाले लोग या अवैध कटान से जुड़े हुए लोग स्पेयर पार्ट्स को उनके माध्यम से बेच करके।
आगे बढ़ते हैं, उत्तर प्रदेश की 403 में से 106 विधानसभा सीटें वैश्य बाहुल्य बताई जा रही हैं। उसके बावजूद मात्र 20 वैश्य विधायक ही हैं। अब हाथ पर हाथ रखकर बैठने का समय नहीं है, आवाज बुलंद करनी होगी। तो वैश्य समाज बीजेपी की सरकार तो चाहता है, लेकिन अब वन वे नहीं चलेगा। वैश्य समाज के बिना लखनऊ में सरकार नहीं बनेगी। अखिल भारतीय वैश्य एकता परिषद द्वारा रविवार को एमडी जैन इंटर कॉलेज में आयोजित विशाल वैश्य महाकुंभ में ये बड़ी बातें कही गई हैं। तो परिषद के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर सुमंत सुमंत गुप्ता ने ये बड़े बोल बोले हैं और उन्होंने कहा है कि देश और प्रदेश की प्रगति की चाबी वैश्यों के पास है। सबसे अधिक टैक्स देने वाले और सामाजिक और धार्मिक कार्यों में बढ़ चढ़कर भाग लेने वाले वैश्य समाज के हिस्से में सिर्फ वोट देना ही आया है। महाकुंभ में वैश्य समाज से अधिकारों के लिए एकत्र होने का आह्वान करते हुए उन्होंने कहा कि हमें अधिकारों से वंचित रखा गया है, इसलिए रथ यात्रा निकालनी पड़ी। प्रदेश के 106 विधानसभा सीटों पर हम सभी दलों से दावेदारी जताते हैं। आगरा में उत्तर, दक्षिण, खेरागढ़ और फतेहपुर सीकरी सीट पर समाज की दावेदारी है। जो दल समाज को चुनेगा, समाज उसे चुनेगा। कार्यक्रम में हेलीकॉप्टर हादसे का शिकार हुए CDS Bipin Rawat, wing commander Prithvi Singh Chauhan समेत 11 सैनिकों को दो मिनट का मौन रखकर श्रद्धांजलि भी दी गई और इस कार्यक्रम का संचालन परिषद के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष विनोद अग्रवाल ने किया।
वहीं उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर में रविवार को एक सड़क हादसे में एक ही परिवार के तीन लोगों की मौत हो गई। सूचना पर पुलिस मौके पर पहुँची और घटना की पूरी जानकारी ली। पुलिस ने तीनों शवों के तीनों शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। मृतकों में महिला और दो बच्चे शामिल बताए जा रहे हैं। मुजफ्फरनगर के सिखेड़ा थाना क्षेत्र में जानसठ रोड पर बाइक ट्रक से टकरा गई और हादसे में मवाना निवासी मां, एक मां और उसके दो बच्चों की मौत हो गई। बाइक चला रहा युवक घायल बताया जा रहा है। निराना गांव के पास बाइक ट्रक से टकरा गई और हादसे में अफसाना और उसके दोनों बच्चों की मौके पर ही मौत हो गई। हालांकि अभी शोएब नाम का युवक जो है वो घायल बताया जा रहा है। आसपास के लोगों ने पुलिस को सूचना दी और पुलिस ने मौके पर पहुंचकर शवों को पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया है। अगली खबर का रुख करते हैं। समाजवादी पार्टी में रविवार को गोरखपुर के पंडित हरिशंकर तिवारी के बेटों, पूर्व सांसद कुशल और विधायक विनय तिवारी के समाजवादी पार्टी में शामिल होने पर कैबिनेट मंत्री ब्रजेश पाठक ने तीखी प्रतिक्रिया दी है। ब्रजेश पाठक ने लखनऊ में कहा कि समाजवादी पार्टी के मूल में ही माफियावाद, अराजकतावाद, अपराधवाद और भ्रष्टाचारवाद शामिल है। जो गुण मूल में होते हैं वो बदलते नहीं हैं। योगी आदित्यनाथ सरकार में विधि एवं न्याय तथा ग्रामीण अभियंत्रण मंत्री ब्रजेश पाठक ने पूर्वांचल के माफिया गोरखपुर के गोरखनाथ थाने के हिस्ट्री शीटर और पूर्व मंत्री हरिशंकर तिवारी के कुनबे विधायक विनय शंकर तिवारी, पूर्व सांसद भीष्म शंकर उर्फ कुशल तिवारी और विधान परिषद के पूर्व सभापति गणेश शंकर पांडे के रविवार को समाजवादी पार्टी में शामिल होने पर कड़ी प्रतिक्रिया दी है। पाठक ने कहा कि हरिशंकर तिवारी और उनके कुनबे के इतिहास और कारनामों से जनता भली भांति वाकिफ है। पूर्वांचल में इस परिवार के आवास को जिस हाता के नाम से जाना जाता है उसे लोग अपराध की नर्सरी भी समझते रहे हैं। उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ के मुख्यमंत्री बनने के पहले तक ये परिवार गोरखपुर और आसपास के जिलों में सत्ता संरक्षित अपराध उद्योग का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हुआ करता था। सरकारी ठेकों में हस्तक्षेप से कमाई भी इनका धंधा था और योगी आदित्यनाथ सरकार में अन्य माफियाओं की तरह अब इनकी भी हेकड़ी गुम है। ब्रजेश पाठक ने आगे कहा कि यही कारण है कि समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव को अपनी पार्टी की पुरानी परिपाटी के मुताबिक अपराधी और माफिया ही पसंद है। वास्तव में समाजवादी पार्टी का नाम माफियावादी पार्टी हो जाना चाहिए। ये बड़ा हमला ब्रजेश पाठक ने अखिलेश यादव की समाजवादी पार्टी पर बोला है। तो उत्तर प्रदेश के इस खास बुलेटिन में इतना ही। बाकी खबरों के लिए बने रहिए Aaryaa News के साथ। नमस्कार।